अब इस वीडियो में जुरू करेंगे अपना चैप्टर 19 क्लास 11 बाइलोजी एंस या पढ़ रहे हैं रीडिंग करेंगे पूरी लाइन टू लाइन ओके complete information आपको दी जाएगी नीट लेवल तक जो हमें basic questions यहां से मिलेंगे वो भी आपको बता दी जाएगे अलाकि यह वीडियो सिर्फ academics के लिए है आपकी general studies के लिए है exam point of view से है class 12 के अंदर अगर आपको better perform करना है तो 11 से सीखना शुरू करना पड़ेगा ठीक है इसके लावा body के इंदर breakdown बगरा भी होता रहता है और जो सारे का सारा useless part है उसको बोलते है हम excretory product जिसको body से बाहर निकालना जरूर है ठीक है अब वो कौन-कौन से product है वो पढ़ेंगे chapter में and their elimination और उनको बाहर कैसे निकालते हैं वो तरीका पढ़ेंगे और किस organ की help से निकालते हैं उस organ को पढ़ेंगे तो सारे के सारे mechanism को हमें chapter के अंदर पढ़ने वाले हैं तो चलिए अपना करते हैं पैसे फर्स स्टार्ट सबसे animals accumulate ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide and water and ion-like sodium, potassium, chlorine, phosphate and sulfate यह जो कुछ हमने नाम बताई compounds के यह वो सारे compound हैं जो हमारी body में animal body जो हैं को accumulate कर लेती है जो breakdown reaction होती हैं तो उनके result से जो बाद में बनती हैं इनको हमारी body क्या गरती है इकठा करके रख लेती है इधर by metabolic activity और by other mean like excess ingestion अब देखो घराब चीज़े दो तरीके से एकठा होंगा आपकी body में एक तो वो जो आपने क्या किया metabolically ठीक है metabolic तरीके से मतलब के आपकी body में बहुतारी reaction हुई breakdown हुआ तब वो चीज़ा इकठा हुई है ठीक है उसके बाद आपका दूसरा है कि आपने इसको ingest ही ज्यादा कर लिया खा लिया ज्यादा ठीक है बोड़े के नदर डाल लिया ज्यादा कई बार हम बिमार होते है excess medicine हम ले लेते हैं ठीक है तो उस time पर हमारी body में बढ़ जाती है these substance have to be removed totally और partially अब कुछ समान ऐसा है जो के हमारी body के लिए harmful है toxic है maybe कल को वो जान लेवा भी हो सकता तो इसको तो हमें totally निकलना पड़ेगा ठीक है लेकिन कुछ ऐसा है कि सारा निकल जाए तो अच्छी बात कुछ सा समान है in this chapter you will learn the mechanism of elimination of these substance with special emphasis on common nitrogenous waste इसमें हम पड़ेंगे कि सीजों कैसे बार निकालते हैं हमारा main जो concentration रहेगा वो रहेगा nitrogenous waste पे ammonia, urea and uric acid are the major form of nitrogenous waste अब जो nitrogenous waste है उसके तीन main type वो आपकी ammonia है, urea है और uric acid है इनहीं की waste पे तीन type के animals होते हों नीचे पड़ेंगे ammonia is the most toxic और ammonia जो है वो सबसे ज्यादा जहरीला है, toxic है and require large amount of water और जो चीज इतनी ज्यादा जहरीली होगी उसको उतना ज्यादा water चाहिएगा remove करने के लिए, flush out करने के लिए body से ठीक है whereas अब ammonia के comparison में uric acid कम toxic है और uric acid के comparison में जो आपका क्या रहेगा, urea रहेगा वो और भी कम toxic रहेगा, तो uric acid इतना कम है कि इसको निकालने के लिए हमें क्या चाहिए minimum water तो अगर में इनको arrange करता हूँ, increasing order, decreasing order में, तो सबसे top पे आएगा आपका ammonia, सबसे ज़्यादा toxic उसके बाद आए आपका uric acid और सबसे कम toxic रहेगा आपका urea, और आप सबको पता हो, तो humans urea secrete करते हैं, bird uric acid secrete करते हैं, और fishes जो है किवेटिक animal वो ammonia release करते हैं और जो organism ammonia release करेंगे, उनको बोलते हैं, ammoniotelic, ठीक है, ammonotelic, और जो uric acid secrete करते हैं, उनको बोलते हैं, uricotelic, और जो urea secrete करते हैं, as a waste, उनको बोलते हैं, uricotelic, वो अभी हम इस वाले पैसेज में पढ़ लेंगे the process of excreting ammonia is called ammonotelism, process को बोला गया, ammonotelism, many bonny fishes, aquatic animal, amphibian, aquatic insect, वो क्या करते हैं, वो ammonotelic हैं, nature में, ठीक है, वो ammonia release करते हैं, और जोकि वो aquatic हैं, तो उनके पास पाने के भी कोई कमी नहीं होती ammonia, it is readily soluble, फिर से घुल जाती है, it is generally excreted by diffusion across body surface, और through gills, और देखो, पानी में रहने वालों के पास gills होते हैं, ठीक है, या फिर body surface से वो अपना सारा क्या करते हैं, ingest और excrete करते हैं, मटे को, तो वहाँ पे easy हुजता है, पानी के साथ घुल के, क्योंकि ज्यादा अच्छी solubility दिखाती है, पानी के साथ, जल्दी से बाहर निकल जाती है, ammonia iron की form में, kidney do not play any significant role in its removal, देखो इसको पानी में गोल के निगाल सकते हैं, तो kidney का कोई role रहेगा नहीं आपे, अब आती है बाद, terrestrial adaptations की, उन्होंने, देखो terrestrial पे, जो जमीन पे जो लोग आ गई, जो जानव पानी में क्या कर सके, कच्रे को बाहर निकाल सके, ठीक है, तो उनकी बोड़ी के अंदर क्या आई, their terrestrial adaptation necessitated the production of lesser toxic nitrogenous waste like urea and uric acid, तो evolution ने भी हमें क्या दिया है, ये वर्दान दिया है कि हमारी बोड़ी से ammonia नहीं निकलेगी, बलकि उसके बजाए, थोड़ा सा less toxic, जो urea या य marine fishes, mainly excrete urea, ठीक है, जो अब terrestrial amphibian है, या जो marine fishes है, समंदर वाली, वो क्या करती है, और including mammal, urea secrete करती है, and our card ureotellic, उनको क्या बोलते हैं, ureotellic, ammonia produced by metabolism is converted into urea in the liver, ये बहुत important, या आपका information आगे, नेट लेवल की, कि वही, name the place where urea, sorry, ammonia is converted into urea, ठीक है, and release into the blood which is filtered and excreted out by the kidney, ठीक है, क्या mechanism हुआ, ammonia था, लीवर में गया, लीवर से निकला वो यूरिया बन गया, यूरिया में से गया, यूरिया गया, बलड में, बलड से जाएगा kidney में, ठीक है, और kidney से बाहर निकल जाएगा, some amount of urea may be retained in the kidney matrix for some of these animals to maintain desired osmolarity, अब देखो, सारा गरम बार निकाल देंगे, तो osmolarity का balance बिगड जाएगा, ठीक है, तो हमारी बोडी कुछ चीजों को बोडी के अंदर absorb करके रख लेती, कुछ amount of urea को, ठीक है, reptile, bird, land snail and insect excrete nitrogenous waste as uric acid, जो reptiles हैं, birds, snails हैं, insect होगा करते हैं, uric acid, जो beat की form है, paste की या pellet की form है, बोडी से बाहर निकलता है, सबको पता होगा, आपकी गाड़ियों पे कब उतर गिरा देते हैं, ठीक है, उसमें क्या होता है, paste सा होता है, वो semi solid होता है, minimum loss होता है, होपे water का, ठीक है, और उनको बोलते हैं, uricotelic, तो यह team type के आपके organism थे, अब survey वाली बात पढ़ लेते हैं, survey में क्या था, a survey of animal kingdom present in variety of excretory structure, देखो क्योंकि हम अभी तक वो chapter नहीं पढ़ गया है, animal kingdom वाला, तो हम में थोड़ा सा confusion होगा पढ़ने में, लेकिन अभी आप तो नाम अदर क्या था, जब animal का evolution, वाँ single cell से लेगे multi cell तक different type of organism थे, तो सब के अंदर kidney नहीं है, ठीक है, तो महाँ पर क्या है, अलग अलग structures है, इन most invertibrate, अगर invertibrate की बात करें, these structures are a simple tubular form, whereas vertebrate have a complex tubular organ, देखो vertebrate में तो एक organ है kidney जैसा, और बाकियों में पतली पतली बस tubes की ही एक arrangement हो जाती है, जहां से वो अपने सारे काम करते हैं, some of these structures are mentioned here, देखो जिसकी नाम है proton nephredia और flame cells, ये किस के अंदर रहेंगे आपकी, platyhelmin, flatworm अगरा के अंदर होती है, ठीक है, अब जो rotifers, some analid and the cephalocodate, like amphioxus, ठीक है, इन सब के अंदर क्या रहेंगे आपकी proton nephredia या flame इंसेल्फ, proton nephredia are primarily concerned with the ionic and the fluid volume regulation, इनका basic function क्या है, iron balance करना और fluid volume जो बोल्यम में इसको regulate करना, ठीक है, और osmotic regulation को क्या बोलते है, osmo regulation, nephredia, वो proton nephredia था, अब थोड़ा साइड़ा इवान साइगा evolution के course में nephredia, these are the tubular excretory structure of earthworm, ये earthworm की हैं specific, and जो थोड़े से developed analytes हैं उन maintain a fluid and ionic balance, देखो kidney हो, nephredia हो, proton nephredia हो, सब का काम क्या रहता है, maintain करना balance को, कौन सा balance, ion का और fluid का, मतलब कि osmotic balance को, अब जो नया आता है, advance इन से, वो है, malphigian tubules, वो रहेंगे आपके insect के अंदर, like cockroaches, ठीक है, cockroach वगरा के अंदर क्या रहेंगे, आपके सबसे, इन में, इन सब से क्या है, advanced, malphigian tubules, malphigian tubules help in removal of nitrogenous waste and osmoregulation, entenal gland and green gland perform the excretory function in crustation like pronts, जो के कडे जींगे, वगरा होते हैं, उन के अंदर क्या है, entenal gland और green gland, देखो, अब organism के name के साथ, उनका excretory structure का नाम था, ये काफी information ऐसी है, जिसको बंदे भूल सकते हैं, और ऐसी ही चीजों को जो की काफी puzzling होती है, इस्तिमाल किया जाता है, need जैसे test के अंदर, ठीक है, तो इसको भी आप ढंक से एक बार cover कर लेना, अब आएगा human excretory system, इसको हम करेंगे next वीडियो में, क्योंकि उससे फिर अबना एक flow बन जाएगा, ठीक है, तो human excretory system है, इसका basic सा हम आपको बता देते हैं, introduction देते हैं, कि इसके अंदर क्या रहेंगे, आपकी pair of kidney रहेगा, ठीक है, right और left जो आपकी kidney रहेंगी, इनमें से निकलेंगे आपकी क्या, ureters निकलेंगे, then urethra, then आपका urinary bladder आता है, ठीक है, ये, urinary bladder हो जाएगा, ये आपके urators है, and these are your pair of kidney, and the last one is rithra, और यहाँ पर blood supply के लिए क्या होती है, आपकी renal artery होती है, और inferior vena kawa, ठीक है, ये दो आपके blood vessels रहती है, अब ये cortex medulla क्या है, जब हम kidney की बात करते हैं, ठीक है, तो एक आपको दिख रहागा, ये अंदर वाला part है, ठ medulla, और जो बहार वाला हिस्सा है, ये इसको बोलते हैं, cortex, I think आपको clear हुआ होगा, बाकी हम बढ़ेंगे एगली वीडियो में पूरा detail से इसको, जब तक के लिए, जय हिन, जय भारत, like करें, share करें, subscribe करें, thank you.